Hello friends, welcome to our YouTube channel Taiyaribeginnerski. इस वीडियो के माध्यम से आपको हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण 50 प्रश्न उत्तर देखने को मिलेंगे। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। BEd entrance exam दे रहे हो, यूपीएसआई, यूपीपी या हिंदी आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो रेलेवेंट रहेगा, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जान पर खेलने का क्या तात्पर्य है? ए ऑप्शन है प्राणों को संकट में डालना, बी ऑप्शन है निडर होना, सी ऑप्शन है बलवान होना, डी ऑप्शन है किसी की ना मानना। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, प्राणों को संकट में डालना मतलब जान पर खेलना। अगला क्वेश्चन, कौन सा छंद 22 से 26 वर्ण और 4 चरणों वाला होता है? तो वो होता है आपका सवैया। अगला क्वेश्चन है, आवश्यकता से अधिक धन का त्याग क्या कहलाता है? तो ए ऑप्शन है अपरिग्रहण, बी ऑप्शन है अपरिग्रह, सी ऑप्शन है इंद्रिय निग्रह, डी ऑप्शन है परिग्रह। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आवश्यकता से अधिक धन का त्याग अपरिग्रह कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, सांप सूंघना मुहावरे का यह क्या अर्थ है? तो इसका तो ऑप्शन पढ़ने की आवश्यकता नहीं, सभी को पता होगा, सहम जाना। जब कभी भी आपके छोटे भाई बहन चुपचाप बैठ जाते तो बोलते हैं ना, सांप क्यों सूंघ गया है तुम्हें, तो मतलब सहम जाना। अगला क्वेश्चन है, पछताने के लिए कौन सा मुहावरा उपयुक्त है? तो पछताने के लिए कौन सा मुहावरा उपयुक्त होगा, इसमें भी आपको बिल्कुल भी ऑप्शन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिन, जिन्हें हमें लगेगा कि जिनके ऑप्शन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है उन्हें हम नहीं पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शून्य का तद्भव शब्द क्या है? तो शून्य, शून्य, सुन्ना, शून्य। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन, शून्य। ओके, अगला क्वेश्चन है, साक का तद्भव शब्द क्या होगा? तत्सम का मतलब होता है जैसा संस्कृत में था वैसा ही अभी तक बोला जा रहा है। तद्भव का मतलब होता है उस समय संस्कृत का जो वर्ड था वो अब वर्तमान में उसको अपनी भाषा में बोला जा रहा है, जो भी आप बोलते हैं। तो शाक का तद्भव शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। तो शाक का तद्भव शब्द होता है साग। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम है? तो ए ऑप्शन है यह, बी ऑप्शन है आप, सी ऑप्शन है कौन, डी ऑप्शन है कोई। तो कोई अगर बोले कि कोई आया है तो इसमें निश्चितता नहीं है कि कौन आया है, तो ये आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा झरना का पर्यायवाची है? ए ऑप्शन है सोता, बी ऑप्शन है निर्झर, सी ऑप्शन है स्रोत, डी ऑप्शन है ये सभी। तो इसके डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। झरना के पर्यायवाची निर्झर, सोता, स्रोत दोनों तीनों होते हैं। अगला क्वेश्चन है, आधा गांव के रचयिता कौन है? ए ऑप्शन है राही मासूम रजा, बी ऑप्शन है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, सी ऑप्शन है लक्ष्मीकांत वर्मा, डी ऑप्शन है राय कृष्ण दास। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। राही मासूम रजा जो हैं आधा गांव के रचयिता हैं। अगला क्वेश्चन है, जिसने अपना ऋण चुका दिया हो उसे क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है औरंग, बी ऑप्शन है उऋण, सी ऑप्शन है ऋण में, डी ऑप्शन है ऋणविहीन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन उऋण। उऋण का मतलब होता है उसने अपना कर्जा चुका दिया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, स्तुति का विलोम क्या है? ए ऑप्शन है निंदा, बी ऑप्शन है प्रशंसा, सी ऑप्शन है विस्तुति, डी ऑप्शन है अस्तुति। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? वो आपका हो जाएगा निंदा। स्तुति का विलोम शब्द निंदा होता है। अगला क्वेश्चन है, अगुवाई में कौन सा प्रत्यय है? तो सभी को पता होगा आई प्रत्यय होता है। भाव अक किसकी संधि है? तो ये जो संधि है वो भावुक की संधि होती है। ओके, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वर कितने होते हैं? ए ऑप्शन है पाँच, बी ऑप्शन है सात, सी ऑप्शन है नौ, डी ऑप्शन है दस। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, संतोष का विलोम शब्द क्या होगा? तो ये तो आपको बताने की आवश्यकता नहीं, इस तो आपको जानते होंगे, तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संतोष का विलोम शब्द असंतोष हो जाएगा। और संतोष में कौन सी संधि है? तो विसर्ग संधि है, समधन तोष संतोष इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विद्वान किसका पर्यायवाची है? ए ऑप्शन है कोविद, बी ऑप्शन है ऋतुपति, सी ऑप्शन है दैत्येंद्र, डी ऑप्शन है ईशु। तो विद्वान जो है कोविद का पर्यायवाची होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हिरण का पर्यायवाची है? हरिण, कुरंग, सारंग, ये सभी। तो ये तीनों ही हिरण के पर्यायवाची होते हैं और इसमें मृग भी आप जोड़ लीजिएगा तो ये भी इसके पर्यायवाची होते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचरत्न का समास विग्रह क्या होगा? ए ऑप्शन है पांच रत्न जो हैं, बी ऑप्शन है पांच रत्नों का समूह, सी ऑप्शन है पांच रत्नों का संग्रह, डी ऑप्शन है पांच रत्न समूह। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, पांच रत्नों का समूह। पंचरत्न का समास विग्रह क्या होगा? पांच रत्नों का समूह। और इसमें समास कौन सा होगा ये आप जरूर बताइएगा। कल हमने बताया था जिसमें संख्या आए उसमें द्विगु समास होता है।
अगला क्वेश्चन है, जिस पर विजय पाना कठिन हो उसका क्या अर्थ होगा? तो ए ऑप्शन है दुर्दम्य, बी ऑप्शन है दुर्जय, सी ऑप्शन है कुर्जय, डी ऑप्शन है सुरजय। तो दुर्जय इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पर आंखें नहीं भरी काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? ए ऑप्शन है महादेवी वर्मा, बी ऑप्शन है सुमित्रा नंदन पंत, सी ऑप्शन है राम वृक्ष बेनीपुरी, डी ऑप्शन है शिव मंगल सुमन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा डी ऑप्शन शिव मंगल सिंह सुमन। अगला क्वेश्चन है, चोर की दाढ़ी में तिनका किस अर्थ में प्रयोग होता है? तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, अपराधी व्यक्ति सदैव सशंकित रहता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? ए ऑप्शन है राम और सीता वन में गए, बी ऑप्शन है राम और सीता बन गए, सी ऑप्शन है राम और सीता बन को गए, डी ऑप्शन है राम और सीता वन की ओर गए। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राम और सीता वन को गए। अगला क्वेश्चन है, मीत का तत्सम शब्द क्या होगा? ए ऑप्शन है मितवा, बी ऑप्शन है ऋतवा, सी ऑप्शन है मित्र, डी ऑप्शन है प्रेमी। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मीत का तत्सम शब्द मित्र होगा। अगला क्वेश्चन है, परिणाम में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है? तो इसको तो पढ़ने की आवश्यकता नहीं ऑप्शन की, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महाधन उत्सव किस का संधि विच्छेद है? तो महोत्सव का संधि विच्छेद महाधन उत्सव होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक प्रेमचंद्र की कहानी नहीं है? अगला क्वेश्चन ए ऑप्शन है बड़े भाई साहब, बी ऑप्शन है पूस की रात, डी ऑप्शन है चीफ की दावत और सी ऑप्शन है ठाकुर का कुआं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? चीफ की दावत। इन प्रेमचंद्र जी की कहानी नहीं है। पूस की रात, ठाकुर का कुआं, बड़े भाई साहब, ये तीनों मुंशी प्रेमचंद्र जी की कहानियाँ हैं। गोदान भी मुंशी प्रेमचंद की बहुत ही फेमस कहानी है। अगला क्वेश्चन है, वह तोड़ती पत्थर कविता किस कवि की प्रकृति है? ए ऑप्शन है नागार्जुन, बी ऑप्शन है केदारनाथ अग्रवाल, सी ऑप्शन है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, डी ऑप्शन है रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन सूर्यकांत त्रिपाठी निराला निराला जी की वह तोड़ती पत्थर कविता है। अगला क्वेश्चन है, अकाल और उसके बाद कविता किस कवि की रचना है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा नागार्जुन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक प्रेमचंद्र की रचना है? तो अगर आपको प्रेमचंद्र जी की रचनाएं पता हैं तो आप तुरंत से बता देंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा निर्मला करवला, गोदान, ये सभी जो रचनाएं हैं प्रेमचंद्र जी की रचना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है? ए ऑप्शन है आकाशदीप, बी, ए ऑप्शन है कंकाल, बी ऑप्शन है तितली, सी ऑप्शन है आकाशदीप और डी ऑप्शन है परख। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका परख। परख जो है जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। कंकाल, तितली, आकाशदीप तीनों रचनाएं जयशंकर प्रसाद जी की हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने हिंदी साहित्य इतिहास की प्रतिनिधि रचना नहीं की? ए ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, बी ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, सी ऑप्शन है डॉक्टर नागेंद्र, डी ऑप्शन है राजेंद्र सॉरी जयशंकर प्रसाद। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? जयशंकर प्रसाद जी। हिंदी साहित्य इतिहास प्रतिनिधि की रचना जयशंकर प्रसाद जी ने नहीं की। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है और इसे इंपॉर्टेंट की तरह याद रखिएगा। सुमित्रा नंदन पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिंहावलोकन किसकी कृति है? ए ऑप्शन है यशपाल, बी ऑप्शन है जैनेन्द्र, सी ऑप्शन है रामधारी सिंह दिनकर, डी ऑप्शन है निराला। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन है, सब प्राची पश्चिम भूनव अपार पूछ रहे हैं दिक दिंकत वीरों का कैसा हो बसंत किसकी रचना का अंश है? तो वीरों का कैसा हो बसंत जो है सुभद्रा कुमारी चौहान जी की रचना का अंश है। अगला क्वेश्चन है, कस्तूरी कुंडल बसे किस समकालीन महिला रचनाकार की कृति है? तो मैत्रेयी पुष्पा जी की ये कृति है। इनके ऑप्शंस पढ़ने की हमें आवश्यकता नहीं लग रही है, इसलिए हम इसके ऑप्शन नहीं पढ़ रहे हैं। कस्तूरी कुंडल बसे जो है मैत्रेयी पुष्पा जो है उनकी रचना का, वो एक रचनाकार है, उनकी ये कृति है। अगला क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रत्येक वर्ष कितनी भारतीय भाषाओं की रचना को प्रदान किया जाता है? तो 22 भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। और हमारे संविधान में भी 22 भाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में, तो ये तो आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन दलित विमर्श का रचनाकार नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? नामवर सिंह। ये दलित विमर्श के रचनाकार नहीं हैं, बाकी तीनों लोग दलित विमर्श के रचनाकार हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास किसकी रचना है? ए ऑप्शन है महावीर प्रसाद द्विवेदी, बी ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, सी ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, डी ऑप्शन है रामकुमार वर्मा। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी साहित्य उद्भव और विकास के रचनाकार हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? तो इसमें से जो ए ऑप्शन है वो वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, मनोवांछित। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। जब अनुगृहीत लिखेंगे तो इस तरह से लिखा जाएगा, अनुगृहीत।
गृहीत। ओके, अगला क्वेश्चन है, आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? ए ऑप्शन है अनंत, बी ऑप्शन है पुष्कर, सी ऑप्शन है अंबर, डी ऑप्शन है खग। तो खग तो पक्षी का पर्यायवाची होता है, तो अंबर जो है आकाश का पर्यायवाची होता है। अगला क्वेश्चन है, घा शब्द का उच्चारण स्थान क्या है? तो हमने उस दिन वर्णों के बारे में बताया था, तो का वर्ग के जितने भी वर्ण होते हैं वो कंठ से बोले जाते हैं। का, खा, ग, घ, ये सभी कंठस्थ वर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन है, ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो ज्ञा वर्ण जो है किन वर्ण के संयोग से बना है, क्योंकि ये एक संयुक्त व्यंजन है, तो ये जा और युवा से मिलकर जा धन वा बराबर ज्ञा ज्ञानी बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पानी पानी होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? ए ऑप्शन है पतला होना, बी ऑप्शन है गर्मी बढ़ना, सी ऑप्शन है बहुत शर्मिंदा होना, डी ऑप्शन है प्रसन्न होना। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, अति उपसर्ग उपसर्ग से निम्न में से कौन सा शब्द नहीं बनता? अतियुक्ति, बी ऑप्शन है अतिशय, सी ऑप्शन है अतिरिक्त, डी ऑप्शन अधीन। तो ये तो आप लोग तुरंत से बता देंगे, अधीन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो विज्ञान जनता है के सॉरी जो विज्ञान जानता, जनता नहीं जानता है, यहाँ ये मिस्टेक है, एरर है। जो विज्ञान जानता है वो क्या है? तो वो तो वैज्ञानिक है, इसमें कुछ बताने की ज़रूरत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से आदि शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो आदि का विलोम शब्द क्या है? तो अंत। दिव के दिवंत हैं, परम शक्तिमान है, परम शक्तिमान है महारथी कर्ण तो महानों से महान, ऐसा कुछ होता है। आदि है न अनंत है, तो आदि और अंत मतलब जिनका ना तो प्रारंभ है और ना अंत है। ठीक है, आदि का मतलब प्रारंभ और अंत का मतलब आप सभी जानते ही हैं। अगला क्वेश्चन है, सरवरी, यामिनी तथा रजनी शब्द किसके पर्यायवाची हैं? तो ये जो पर्यायवाची हैं वो रात्रि के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन है, चट्टान शब्द किस लिंग से संबंधित है? तो चट्टान शब्द जो है स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है, तो ये थे हिंदी के हमारे पचास प्रश्न उत्तर। आशा करते हैं आपको ये ऑडियो वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपको कुछ सीखने को भी मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड करना मत भूलिएगा। आपके फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर से शेयर कीजिएगा और आप भी सीखिए और आपके मित्र को भी सिखाइएगा। ठीक है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको स्पीड स्लो लगती है तो आप यूट्यूब के फंक्शन में स्पीड बढ़ाने का ऑप्शन होता है, वहाँ से आप अपनी स्पीड मेंटेन कर लीजिएगा। हम धीरे इसलिए बोलते हैं जिससे सभी को सही से समझ में आए।
और सही से आप लोग अपने क्वेश्चन पुटअप कर सकें। कुछ बच्चे होते हैं साथ साथ में नोट करना नोट करना पसंद करते हैं, तो जैसे हम स्टडी करते थे तो हम नोट करना पसंद करते थे, तो स्लो रहेंगे तो इससे आपकी नोट जो है अच्छे से हो जाता है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ आपको क्लास की पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। ग्रुप ज्वाइन करने के बाद आप मैसेज कीजिएगा प्लीज़ पीडीएफ, आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगा सभी क्लासेस का। ओके, एंड ऑडियो सुनना चाहते हैं तो आप हमारे खबरी प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और ज़रूर से बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। कुछ कमी लगती है तो आप अपने सजेशन दे सकते हैं, उनको लिया जाएगा। ठीक है, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से वीडियो वॉच करने के लिए। Don't forget like, comment, share and subscribe. Thank you.